अबर बता दे आपको निती आयोग की बैठक से मुख्यमंत्रे नितीश कुमार के शामिल ना होने पर अब घमासान छड़ गया है बीजेपी मुख्यमंत्रे नितीश कुमार पर चोतरफा हमला मर है वहीं हमारे सहयोगी रितेश मिस्रा ने जेडियू एमलसी नीरज कुमार से इस विशेपर खास बात चुईत की आईए सुनाते हैं आपको सर निती आयोग की बैठक जहांपर डेबलप्मेंट के सारे इस्यूज होते हैं वहाँ पर आखिर आपको क्या परहेज है कि नीती आयोग की बैठक में राजी के मुख मंत्री ही रहे या कोई परिपाटी नहीं है और मानिय मुख मंत्री अधिक्रित करते हैं इसके पहले भी केंद्र सरकार ने पक्षपात किया जब भारतिय जनता पार्टी हमारे साथ थी जब तो 23 महिनाम जब साश्टांग दंडवत हुए तो तारकिशोर प्रसाद जी का अनुसंसा गया तो तारकिशोर प्रसाद जी को बैठक में सामिल नहीं ने दिया और नीती आयोक की जो रिपोट आती है वह भी भी शंगती पुन है बैया भिक्सित राजय और बिकास सिल राजय महिला ससक्ति करन में हमको प्रमान पत्रु चाहिए तो प्रमान पत्र नहीं चाहिए पहले तो बात आ रही थी कि वित मंत्री जो है वो भी जा सकते हैं लेकिन अब कोई नहीं जा रहे हैं डिप्टी सीम भी नहीं जा रहे हैं तो नहीं लग रहा है कि बिहार का जो विकास है जहां पर उचित फूरम पे रखना था वो सारी चीजे राजनीती की भेट चड़ रही वो अधिक कर सकते हैं भाई कौन सी परिपाटी है, मंत्री मंदल सामूहिक रूप से पतिनितु करता है तो अगर वो मंत्री मंदल के कोई सदस मानिए, सदस वहां जाकर कर दीती आयोग में अफिनी बात कहें तो इसका ये बिहार का रिप्रेजेंटेशन नहीं होगा आखिर क्या मतलब है तो इनको तो करना कुछ नहीं है करना कुछ नहीं है अक्यवल बोलना है हमारे सर बिहार सरकार के पूरो मंत्री जेडियू मलसी निरज कुमार थे जिन्नोंने साफ तोर पर कहा कि नीती आयो की जो बैठक है उसमें बिहार के डेबलप्मेंट की बात कम होती है और इस पर पहले भी जिस तरह से जब बीजेपी के साथ जेडियू थी तब भी यहां से नहीं पहुंचे थे लेकिन सबसे बड़ी बात है कि जिस तरह से राजनीती का आरूप पर त्यारोप हो रहा है कहीं न कहीं डेबलप्मेंट की जो इस्यूज होते हैं वो इससे प्रभावित होते हैं वीडियो जनरलिस्ट राकेस के साथ रितेश मिलस्रा निउज स्टेट पटना